नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
यहाँ पर हमें कहा गया है कि प्रत्येक धन पूर्णांक n के लिए सिद्ध कीजिए कि 7 की पावर n माइनस थ्री की पावर n फोर से विभाजित होता है। यहाँ पर धन पूर्णांक n का अर्थ क्या है? सभी प्राकृत संख्याएँ। सबसे पहले हम इस कथन को Pn कह देंगे। हमने यहाँ पर लिखा कि मान लीजिए Pn जो है 7n माइनस थ्री की पावर n चार से विभाजित होता है। अब यदि हम बात करें n बराबर वन के लिए, यानी कि हम देखेंगे कि P1 जो है तो P1 क्या आएगा? इस कथन में जहाँ पर भी आपको n दिख रहा है वहाँ पर आपको वन रखना है, तो ये हो जाएगा सेवन की पावर वन माइनस थ्री की पावर वन, ठीक है। और ये कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा चार। तो जो ये आया, क्या ये चार से विभाजित होता है? होता है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे जो कि चार से विभाजित होता है। इसका तात्पर्य है कि P1 सत्य है, यानी कि जब आपने n को एक रखा तो जो एक कथन है ये सत्य साबित हो गया। अब हम यहाँ पर मानेंगे कि n बराबर k के लिए दिया गया कथन सत्य है। क्या इतनी बात सही है? अब यदि यहाँ पर जो pk है यानी कि सेवन के माइनस थ्री के, ये चार से विभाजित होता है, तो क्या हम इसे इस तरीके से लिख सकते हैं कि जो सेवन के माइनस थ्री के है ये बराबर होगा किसके?
फोर डी के, ठीक है। और जहां पर ये डी कहां से है? प्राकृत संख्याओं के समुच्चय से है। जैसे कि यदि मैं कहूं सोलह चार से विभाजित होता है, सोलह को हम कैसे लिख सकते हैं? चार गुणा चार। इसी तरीके से यदि मैं कहूं चौबीस जो है वो चार से विभाजित होता है, तो इसे हम चार गुणा छह इस तरीके से लिख सकते हैं ना। तो यहाँ पर हमने इसे फोर टाइम्स डी यानी कि चार गुना डी के लिख दिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर इस कथन को k प्लस वन के लिए सत्य सिद्ध करेंगे। तो हमें यहाँ पर क्या मिल जाएगा? P k प्लस वन। तो देखते हैं p k प्लस वन क्या आता है। तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर जो ये p k प्लस वन है, हमें क्या सिद्ध करना है कि ये चार से विभाजित होता है, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर पहले आप इसे लिखिए सेवन की पावर के प्लस वन, ठीक है, और यहाँ पर लिख दीजिए माइनस थ्री की पावर के प्लस वन। अब यहाँ पर आप सेवन इंटू थ्री की पावर के को माइनस और प्लस कर दीजिए, क्योंकि ये क्या है, जीरो ही तो है, क्योंकि सेम चीज माइनस और प्लस की है, तो इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो हम ऐसा कर सकते हैं। क्या इतनी बात क्लियर है? आप ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर जो ये टर्म है, ठीक है, यहां से हम कॉमन लेंगे सेवन। क्या कॉमन लेंगे? सेवन। तो हमारे पास क्या बच जाएगा? सेवन के माइनस थ्री के, इस तरीके से लिखा जा सकता है इसे। क्या इतना क्लियर है? प्लस जो यहां पर ये है, यहां से हम क्या कॉमन लेंगे? यहां से हम लेंगे कॉमन थ्री के। तो जब आप थ्री के कॉमन लेंगे तो क्या बच जाएगा? यहां पर आ जाएगा सेवन माइनस यहां से आ जाएगा थ्री। क्या इतना क्लियर है? अब सेवन के माइनस थ्री के कितना है, ये देखिए फोर डी है ना, क्योंकि हमने इसे ऐसा माना था। तो यहां पर हम क्या लिख देंगे? सेवन, और यहां पर आ जाएगा फोर डी प्लस ये क्या आ जाएगा थ्री के, और सेवन माइनस थ्री कितना होता है? फोर होता है। आप यहां से फोर कॉमन ले सकते हैं, तो आपको क्या मिल जाएगा, यहां पर आ जाएगा सेवन डी प्लस थ्री के, और ये क्या है, ये चार से विभाजित होता है।
इसका तात्पर्य है कि p के प्लस वन सत्य है। यहाँ पर लास्ट में आप लिखेंगे, अतः गणितीय आगमन सिद्धांत से प्रत्येक धन पूर्णांक n के लिए कथन Pn सत्य है।